जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel BSc AIM WITH SHIVAM में, और मैं शिवम दुबे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, B A B S C B com B H S C final year six semester के स्टूडेंट्स के लिए जो आपका एन ई पी अनिवार्य विषय के रूप में आपको मिला होगा, communication skill and personality development, Hindi में अगर कहें तो संचार कौशल और व्यक्तित्व विकास का ये जो माइनर सब्जेक्ट है, आज के इस क्लास में mcq क्वेश्चन के साथ हम आपको व्याख्या समझाएंगे और बिल्कुल बारीकी के साथ सारे पॉइंट्स को आपके माइंड में फिट करने की कोशिश करेंगे। साथ ही में हम आपको बताना चाहेंगे, ये ऐसा विषय है कि इसके मार्क्स तो आपकी मार्कशीट में नहीं जुड़ने वाले, लेकिन अगर ये, अ, क्लियर नहीं हुआ तब फिर आपकी डिग्री आपको मिलने में प्रॉब्लम हो सकती है। भाई साहब, सभी विश्वविद्यालयों के लिए ये क्लास महत्वपूर्ण रोल प्ले करेगी। जरा गौर से बिल्कुल फोकस के साथ चीज़ों को समझते हुए चलिएगा, बहुत बेहतरीन कंटेंट के साथ, एक भी चीज़ ऐसी नहीं रहेगी जो बाहर से हो, पूरा आपके माइंड में फिट करने की कोशिश करूंगा, जरा समझिएगा बस। देखेंगे पहले क्वेश्चन की बात करेंगे अगर, तो कम्युनिकेशन का हिंदी रूपांतरण होता है। भाई साहब संचार हो जाएगा, संपर्क की बात करेंगे, सूचना होगा, या ये सभी हो जाएंगे। देखिएगा कम्युनिकेशन के हिंदी रूपांतरण की बात करें तो सब होते हैं, संचार भी कम्युनिकेशन को कहते हैं, संपर्क भी कहते हैं, सूचना भी कहते हैं। देखिएगा कम्युनिकेशन का हिंदी रूपांतरण एक संप्रेषण भी होता है, संसूचना भी होता है, साथ ही में संचार व्यवस्था भी कम्युनिकेशन को कहा जाता है। मेन अर्थ अगर हम देखें तो दो ही होते हैं, संचार और संप्रेषण। ठीक है, कम्युनिकेशन के मेन अर्थ कौन-कौन होते हैं, तो आप कहेंगे सर संचार होते हैं और संप्रेषण होते हैं। जरा कम्युनिकेशन आप समझेंगे कि भाई कम्युनिकेशन होता क्या है, उसके बाद दूसरे mcq क्वेश्चन पे चलेंगे। बस जरा एक बार फोकस के साथ समझो पहले। देखेंगे कम्युनिकेशन का अर्थ होता है भाई सूचना का आदान प्रदान करना, यानी कि आपकी जो भावनाएं हैं, आपके जो थॉट्स हैं, उनको आपस में शेयर कर लेना। अब आप कहेंगे सर कैसे, देखेंगे जरा नीचे। देखिएगा जब दो या दो से अधिक व्यक्ति आपस में कुछ सार्थक चिन्हों, संकेतों या प्रतीकों के माध्यम से अपने विचार या फिर भावनाओं का आदान प्रदान करते हैं तो उसे संचार कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? संचार कहते हैं, संप्रेषण कहते हैं, या फिर संसूचना कहते हैं, या फिर कम्युनिकेशन कहते हैं। उम्मीद करता हूं कि बात आपके माइंड में फिट हो गई होगी। ठीक है, बहुत सिंपल सी बात है कि आप अगर अपने विचारों को शेयर करते हैं दूसरे व्यक्ति के साथ तो क्या होता है भाई, कम्युनिकेशन की जरूरत पड़ती है। ठीक है, चलो अब समझेंगे दूसरे क्वेश्चन को। बिल्कुल जहां से एकदम क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, सीधा पूरा हमने लिया है इस वीडियो में, है ना, कुछ भी छूटेगा नहीं, जरा समझो बस। निम्नलिखित में से संचार का घटक नहीं है, मैसेज नहीं है, प्रेषक नहीं है, माध्यम नहीं है, या फिर संगीत नहीं है। देखो भाई संचार के अगर हम घटक की बात करें तो मैसेज भी होता है, प्रेषक भी होता है, माध्यम भी होता है, संगीत नहीं होता है। ठीक है, टोटल पांच घटक होते हैं। तो आप कहेंगे सर कौन-कौन पांच घटक होते हैं, हम जरा नीचे समझ लेते हैं। देखिएगा वीडियो को शेयर जरूर करना है अपने दोस्तों को। बात करते हैं संचार के जो घटक होते हैं, कंपोनेंट्स होते हैं, हम उनकी बात यहाँ पे कर लेते हैं। देखिएगा मैसेज जो है आपका संचार के घटक में आता है, प्रेषक आता है, माध्यम आता है, प्राप्तकर्ता और प्रोटोकॉल की यहाँ पे बात होती है। अब समझो जरा, कोई भी प्रेषक है जो मैसेज को सेंड करता है, तो वही सेंडर होता है ना। सेंडर कौन होता है? जो मैसेज भेजता है। मैसेज क्या होता है? मैसेज वो बात होती है जो आप किसी व्यक्ति तक, आपके जो विचार हैं वो किसी व्यक्ति तक जो आप पहुंचाना चाहते हैं वो चीज़। माध्यम, आपको किसी माध्यम की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे इंटरनेट हुआ है ना, किसी माध्यम की ज़रूरत पड़ेगी जिसके जरिए आप अपना मैसेज जो है वो भेज पाएंगे। किसे भेज पाएंगे? तो आप कहेंगे सर रिसीवर को भेज पाएंगे, जो प्राप्त करता होता है। और किसके जरिए भेजेंगे? तो आप कहेंगे सर एक प्रोटोकॉल से भेजेंगे जो वहाँ का नियम होता है। ठीक है, चलेगा। यहाँ जरा हम समझ लेते हैं एक बार। देखिएगा मैसेज क्या है, संदेश क्या है, तो वह जानकारी जिसका आप आदान प्रदान कर रहे हैं वो चीज़ होती है मैसेज। सेंडर की अगर हम बात करें तो वह व्यक्ति जो संदेश भेजता है उसको हम कहते हैं सेंडर कहते हैं, या फिर क्या कहते हैं भाई, प्रेषक कहते हैं। मीडियम की बात करें, माध्यम की बात करें अगर, तो वह संदेश भेजने के लिए जिन साधनों का प्रयोग किया जाता है वह माध्यम कहलाता है। रिसीवर क्या है? तो आपको अभी बताया था भाई, प्राप्तकर्ता होता है वह व्यक्ति जो संदेश प्राप्त करता है, रिसीवर होता है। प्रोटोकॉल की बात अगर करें तो प्रोटोकॉल नियमों का एक समूह है जो डेटा कम्युनिकेशन को कंट्रोल करता है, वो प्रोटोकॉल होता है। ठीक है, अब जरा तीसरा क्वेश्चन हम यहाँ से समझते हैं। देखेंगे निम्नलिखित में से कौन कम्युनिकेशन का प्रकार नहीं है। देखिए अगर यहाँ से क्वेश्चन आया कि भाई कम्युनिकेशन कितने प्रकार का होता है तो वो चीज़ क्लियर हो गई है ना। अभी हमने आपको बताया भी है कि कंपोनेंट्स कितने होते हैं, घटक कौन-कौन है वो भी बता दिए, कम्युनिकेशन होता क्या है, इसके कितने अर्थ होते हैं, वो सब हमने आपको इतना समझा दिया है। अब जरा हम कम्युनिकेशन के प्रकार को इस क्वेश्चन के जरिए हम समझ लेंगे। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर तीन की, निम्नलिखित में से कौन कम्युनिकेशन का प्रकार नहीं है। अगर नहीं है पूछ रहा है, इस बात को जरा गौर से समझिएगा, नहीं नहीं है पूछ रहा है अगर, तो तीन ऐसे होंगे जो प्रकार होंगे, एक ऐसा होगा जो प्रकार नहीं होगा, वही इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। कैसे देखिएगा, interpersonal communication, intrapersonal, mass communication या फिर सेल्फ पर्सनालिटी कम्युनिकेशन। तो बात करेंगे राइट आंसर की, सेल्फ पर्सनालिटी कम्युनिकेशन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब अगर राइट आंसर हो जाएगा तो आप बताएंगे भाई साहब कि कौन-कौन से प्रकार होते हैं और क्या होते हैं ये, है ना। बिल्कुल पूरा बेस एकदम क्लियर हो जाना चाहिए इस वीडियो से। चलो कम्युनिकेशन के जो चार प्रकार हैं, पहला होता है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, जिसको हिंदी में हम कहते हैं पारस्परिक संचार, है ना, हिंदी वाले बच्चे भी समझते चले, पारस्परिक संचार कहते हैं। दूसरा होगा इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन, अंतर्वैयक्तिक संचार हिंदी में कहते हैं। मास कम्युनिकेशन होता है, जनसंचार कहते हैं हिंदी में। चौथा हुआ ग्रुप कम्युनिकेशन, इसे समूह संचार कहते हैं। क्या कहते हैं? समूह संचार कहते हैं। अब जरा एक बात समझो गौर से, देखिएगा इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन या फिर पारस्परिक संचार क्या होता है, तो ये होता है इसमें दो लोगों का आमने सामने होना बेहद जरूरी है। ठीक, दो लोग आमने सामने होते हैं, अपने जो भी थॉट्स हैं, जो अपनी भावनाएं हैं उनकी, है ना, फीलिंग्स जो हैं वो उनको शेयर करते हैं आपस में। तो ये क्या हुआ भाई, इंटरपर्सनल के अंतर्गत आता है।
अब इंट्रापर्सनल में क्या होता है? इंट्रापर्सनल होता है बहुत ज़्यादा पर्सनल, इतना ज़्यादा पर्सनल कि इसमें सामने वाले व्यक्ति की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। अपने माइंड माइंड में ही सबको सोच लेना, सपना देखना, है ना, खुद में ही मन में ही मन में कुछ भी सोच लेना, ये सब आता है आपका किसमें? इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन में। इसे अंतर्वैयक्तिक संचार कहते हैं। मास कम्युनिकेशन क्या होता है? इसे जनसंचार कहते हैं। जनसंचार यानी कि एक जो है वो बोलने वाला होता है और किसी भी माध्यम के जरिए, चाहे जैसे रेडियो के जरिए हो, टेलीविज़न के जरिए हो या इंटरनेट वेबसाइट के जरिए हो, तो अपनी बातों को लोगों तक पहुंचाने के लिए जो हम कम्युनिकेशन करते हैं उसको हम मास कम्युनिकेशन के अंतर्गत रखते हैं। बात करेंगे ग्रुप कम्युनिकेशन की, है ना, जैसे मास मीडिया वगैरह हुआ, है ना, यही सब तो होता है। ग्रुप कम्युनिकेशन की बात करेंगे तो भाई साहब किसी एक टॉपिक पर डिस्कशन के लिए वहाँ पे दो से अधिक आदमी होते हैं, ठीक है, दो से अधिक लोगों के बीच जब ये कम्युनिकेशन होता है तो ये मास, माफ़ करना, ग्रुप कम्युनिकेशन के अंतर्गत आता है। इसे हम समूह संचार की श्रेणी में रखते हैं, ठीक है। सब्सक्राइब अगर अपने परिवार BSc AIM WITH SHIVAM को नहीं किया है तो यार कर लो, बहुत सारी क्लासेस अपने परिवार पे अवेलेबल हैं, जाकर के जरूर देखें। एक बार प्लेलिस्ट आप विजिट कर सकते हैं मेजर या फिर माइनर सब्जेक्ट के लिए, है ना। अगर आपकी किसी भी सब्जेक्ट में किसी कारण बैक आ गई है तो पुरानी क्लासेस भी अपने परिवार पर अवेलेबल हैं, प्लेलिस्ट एक बार विजिट करें, जरूर देखें। बात करेंगे चौथे प्रश्न की, बिल्कुल आपकी स्क्रीन पर रहेगा। यदि कोई व्यक्ति सपना देखता है या कुछ सोचता है तब यह किसके अंतर्गत आता है? बताओ जल्दी से, है ना, जल्दी से बताओ। अभी हमने आपको बताया है कि भाई इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन के अंतर्गत आएगा, ग्रुप कम्युनिकेशन के अंतर्गत आएगा, इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन के अंतर्गत आएगा या फिर मास कम्युनिकेशन के अंतर्गत आएगा। जल्दी से आप जो आपका आंसर है वो आप कमेंट सेक्शन में हमें तुरंत दे दो, है ना, तुरंत दे दो, पता तो चले कि आप पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे। पांच नंबर का प्रश्न है, जरा इसको समझो। देखो भाई, दो लोगों के मध्य हुए सीधे संपर्क को कम्युनिकेशन की किस श्रेणी में रखेंगे, है ना। अभी हमने आपको बताया था कि इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन की जब भी बात होती है तो दो लोगों का आमने सामने होना बेहद जरूरी है, तो ये इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन के अंतर्गत आता है, जिसको हम पारस्परिक संचार की श्रेणी में रखते हैं, ठीक है। वो अंतर्वैयक्तिक था, है ना, वो अलग चीज़ थी। अब समझो रहा जरा एक लाइन में हम इंटरपर्सनल को यहाँ पे समझ लेते हैं, जो जो क्वेश्चन इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन से आपके एग्जाम में बन सकते हैं। पहली बात, इंटरपर्सनल को पारस्परिक संचार हिंदी में कहते हैं, इतना तो पता ही होगा। चलो अब यहाँ पे देखते हैं। देखो इसमें दो लोगों के बीच जो है आमने सामने कम्युनिकेशन होता है। कहाँ पे होता है? तो आप कहेंगे सर आमने सामने कम्युनिकेशन इसमें होता है। यह कहीं पर भी शब्द, चित्र, संकेत के रूप में हो सकता है। ध्यान रखना, ये कहीं पर भी शब्द, चित्र या संकेत के रूप में हो सकता है। इसको क्या कहते हैं? तो आप कहेंगे सर इंटरपर्सनल या पारस्परिक संचार कहते हैं। बहुत बढ़िया। अब जरा दूसरा हम यहाँ पे समझेंगे इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन क्या होता है। देखिएगा, मन में सोच विचार करना, है ना, योजना बनाना, सपना देखना या कुछ सोचना, ये सब चीज़ें जो हैं इंट्रापर्सनल या फिर अभी हमने आपको बताया था कि अंतरा जो व्यक्तिगत संचार होता है वो चीज़ इसके अंतर्गत आती है। किसमें? इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन के अंतर्गत आती है।
चलिए बात करेंगे ग्रुप कम्युनिकेशन की। तो भाई इसे संचार समूह कहते हैं या समूह संचार कहते हैं। प्रत्येक व्यक्ति किसी ना किसी समूह का इसमें सदस्य होता है और किसी एक टॉपिक पर डिस्कशन के लिए दो से अधिक लोगों की आवश्यकता होती है और आराम से बढ़िया उस टॉपिक पर डिस्कशन होता है। मास कम्युनिकेशन की बात करें तो ये जनसंचार कहते हैं। किसी बड़े जनसमूह के द्वारा के साथ जो है वो संचार करना, अपनी बात को पहुंचाना लोगों तक, है ना, किसी भी माध्यम से, तो ये मास कम्युनिकेशन के अंतर्गत आता है। वीडियो को शेयर जरूर करते रहो यार, है ना। और अभी तक अगर क्लास को लाइक नहीं किया है तो ये गलत बात होगी। आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, एक लाइक लेने का तो हक मेरा भी बनता है, है ना। ईमानदारी से, पूरी ईमानदारी के साथ आप एक लाइक करके, है ना, अपनी गुरु दक्षिणा हम तक भेज सकते हैं। बात करेंगे प्रश्न नंबर सिक्स की, जो आपके स्क्रीन पर रहेगा। communication skill क्या होती है, है ना। communication skill की अगर हम बात करें तो भाई साहब किसी व्यक्ति से आपके बात करने के तरीके को हम क्या कहते हैं भाई, कि इसे communication skill का अर्थ होता है सीधा कि गुण, है ना, क्वालिटी, है ना, कौशल। अगर इसको हम देखें तो सीधा अर्थ होता है इसका हिंदी में कौशल कहते हैं। तो आपके अंदर किसी भी बात को लोगों तक प्रभावी ढंग से पहुंचाने का अगर कोई गुण है, कोई अगर आपके अंदर कोई कौशल है, तो उसको हम communication skill कहते हैं। देखिएगा, हम आपको अगर बताएं तो बातों में क्या है, दम होना चाहिए, ठीक है बात, बातों में क्या है, दम होना चाहिए ताकि लोग आपकी बात को बड़े गौर से सुने, समझें। और वो कब होगा, जब आपको अपनी बात को एक प्रभावी तरीके से लोगों तक पहुंचाएंगे, लोगों से कहेंगे। प्रश्न नंबर सात है, जरा समझिएगा, communication skill कितने प्रकार की होती है? तो आप कहेंगे सर communication skill जो है छह प्रकार की होती है। कितने प्रकार की होती है सर? छह प्रकार की communication skill होती है। इंग्लिश वाले बच्चे, इंग्लिश में देख करके हिंदी वाले बच्चे एकदम डर ना जाना, है ना, डरना नहीं बिल्कुल, समझो जरा। Good body language, good body language का अर्थ हुआ आपकी, आपके जो शारीरिक हाव भाव हैं, जो बात आप लोगों से कह, कह रहे हैं, शारीरिक हाव भाव आपका एक बेहतरीन होना चाहिए ताकि लोग ना उसको सुनने में इंटरेस्ट दिखाएं, तो उसको कहते हैं गुड बॉडी लैंग्वेज। दूसरा होता है गुड लिसनर। आपको अगर कुछ अच्छा कहना है ना, तो वो कहते हैं ना कि सबसे पहले बहुत बढ़िया सुनना सीखो आप, है ना। कुछ भी बहुत अच्छा बोलने से पहले आपको सबसे पहले सुनना आना हो, आना चाहिए। तीसरे की बात करेंगे गुड अंडरस्टैंडिंग। आपके अंदर जो समझ है किसी भी टॉपिक को लेके जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं, तो उसके टॉपिक को लेके आपके अंदर समझ होनी चाहिए। बात करेंगे यूज़ गुड वर्ड्स, है ना, अच्छे शब्दों को आपको यूज़ करना है। आप जब भी अपनी बात को प्रभावी बनाना चाहते हैं, इफेक्टिव अगर आप अपनी बात बनाना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे, अच्छे शब्दों का आप यूज़ करेंगे। डेली प्रैक्टिस, है ना, आप अपने बोलने के ढंग को एक बेहतरीन करने के लिए डेली प्रैक्टिस करेंगे। वो चाहे शीशा के सामने प्रैक्टिस हो, चाहे किसी दो लोगों के बीच म्यूचुअल आप आपस में बात करके सीखना चाहते हैं तो वो सीखें, पर आपको डेली प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। बात करेंगे talk point to point directly, है ना। पॉइंट टू पॉइंट डायरेक्टली का अर्थ ये हुआ कि आपको बात घुमा फिरा के नहीं करनी है, है ना, सीधा सीधा आपको बोलना है कि भाई जो जो बात है, लेकिन इतना भी सीधा सीधा नहीं बोलना है कि लोग उसको टेढ़ा टेढ़ा समझ लें, ठीक है, चलेगा। बात करेंगे आठ नंबर प्रश्न की, चेहरे की अभिव्यक्ति या शारीरिक हाव भाव वाले संप्रेषण क्या कहलाते हैं। देखेंगे यहाँ से दो टाइप के क्वेश्चन आपके क्लियर होंगे, एक वर्बल कम्युनिकेशन, एक नॉन वर्बल।
भाई चेहरे की अभिव्यक्ति या शारीरिक हाव भाव वाले जो संप्रेषण है उसको हम कहते हैं नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, है ना। कौन कहते हैं भाई? नॉन वर्बल, जिसमें बोला नहीं जाता है, शब्दों की जरूरत नहीं पड़ती है, इस वजह से नॉन वर्बल कहते हैं। इसे हम अशाब्दिक कहते हैं, अशाब्दिक कम्युनिकेशन कहते हैं। ठीक है बात, चलेगा। अब यहाँ जरा हम समझ लेते हैं, थोड़ा मौखिक और शब्दिक अशाब्दिक में हम समझ लेते हैं। संप्रेषण कम्युनिकेशन को यहाँ पे दो श्रेणी में हम रखते हैं, एक वर्बल कम्युनिकेशन, दूसरा रखते हैं नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। अच्छा, वर्बल को हिंदी में कहते हैं मौखिक, है ना, और मौखिक या फिर इसे हम कहते हैं शाब्दिक कम्युनिकेशन, शाब्दिक संप्रेषण इसे हम कहते हैं। इसमें क्या क्या होता है भाई, जो आप बोलते हैं या जो आप सुनते हैं उसके साथ आप प्रतिसाद करते हैं, फ़ोन कॉल के माध्यम से, वीडियो भाषण के माध्यम से जो आप चीज़ें हैं करते हैं, मौखिक रूप से अगर चीज़ें होती हैं तो वो आपका शाब्दिक संप्रेषण के अंतर्गत आएगा। अच्छा, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में या फिर अशाब्दिक संप्रेषण में क्या क्या आता है, तो आप कहेंगे सर शारीरिक जो हाव भाव हैं आपके एवं जो स्पर्श करना है या अभिव्यक्ति है, लेकिन आपको मुंह से कुछ बात नहीं करनी है, तो वो चीज़ें आती हैं अशाब्दिक, जिनमें शब्दों की ज़रूरत ना पड़े वो हो गया आपका अशाब्दिक, और जिसमें शब्दों की ज़रूरत पड़े तो वो हो गया आपका शाब्दिक। बात माइंड में फिट कर लो, समझ लो, ठीक है बात, चलेगा। अब जरा हम एक क्वेश्चन यहाँ से क्लियर करते हैं, देखिएगा। श्रगिंग, श्रगिंग एक प्रकार का संप्रेषण है, है ना। श्रगिंग जो है एक प्रकार का संप्रेषण है, आपको पता होना चाहिए भाई क्या है। अच्छा देखो, पहले श्रगिंग होती क्या है ये बात आपको पहले पता हो तब तो सही है। श्रगिंग जो है वो होती है आपके कंधों का हिलाना, है ना, कंधों का हिलाना, आपका जो बॉडी गेस्चर है या आप जो आइज कांटेक्ट करते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो किस में आती हैं, तो जिसमें आपको बोलना ना पड़े, तो बोलेंगे किस में नहीं, तो जिसमें शब्द की ज़रूरत ना पड़ेगी, तो शब्द की ज़रूरत किस में नहीं पड़ेगी, तो आप कहेंगे सर अशाब्दिक संचार में, यानी कि नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में। बहुत बढ़िया, बहुत बेहतरीन, है ना। उम्मीद करते हैं कि आपने बहुत अच्छे और एक बेहतरीन अंदाज के साथ जो है क्लास को एंजॉय किया होगा, समझा होगा। और आपने अगर शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ क्लास को शेयर कर दो, आगे बढ़ा दो, ताकि हम आपके लिए और ऐसी सारी क्लास लेकर गए हैं, है ना। और ये यही गुरु दक्षिणा रहेगी कि आप क्लास को अपने दो दोस्तों तक आराम से शेयर कर दो, है ना। वो भी बेचारे परेशान हो रहे होंगे, तो किसी को परेशान नहीं होने देना है, आप सब फैमिली हैं। और बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनने हमसे पहले भी पढ़ा होगा, तो आपको चीज़ें पता होंगी कि अपना जो कंटेंट है एकदम दमदार रहता है और आपको चीज़ें बिल्कुल एक बेहतरीन अंदाज में हम आपके लिए कराते हैं। फिजिकल एजुकेशन योगा हो या फिर आपके बहुत सारे फर्स्ट एड हेल्थ की बात करें, एनसीसी की बात करें, या फिर आपके मेजर या फिर माइनर सब्जेक्ट बहुत सारे हैं, और अगर किसी कारणवश बैक आ गई है तो ज़रूर देखें। रिसर्च प्रोजेक्ट अगर आपको बनाना है, कैसे बनाना था, क्या था, है ना, फिफ्थ सेमेस्टर में ये चीज़ें हमने आपको बताई थी। 6th semester के लिए भी जल्दी क्लासेस हम दे रहे हैं। बाकी कोई बच्चा ऐसा भी होगा जो बाद में क्लास देख रहा होगा, तो बहुत सारी क्लासेस पहले ऑलरेडी उपलब्ध हो चुकी होंगी, तो एक बार प्लेलिस्ट आप विजिट कर सकते हैं, टेलीग्राम चैनल से हमसे जुड़ सकते हैं। साथ ही में बहुत जल्द जो है आपके कंपटीशन या फिर प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी तैयारी कराने के लिए एक बेहतरीन माध्यम बनाने की कोशिश की जा रही है। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दूसरी क्लास जरूर देखिएगा, बहुत जल्द मिलेगी।